जन्म कब लेना है और मरना कब है हम डिसाइड नहीं कर सकते, पर कैसे जीना है वो हम डिसाइड कर सकते हैं। सर किसी बात।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे फिल्म Dil Bechara, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है मुकेश छाबड़ा ने। फिल्म के लीडिंग स्टार कास्ट में है सुशांत सिंह राजपूत, संजना संघी और फिल्म में एक स्पेशल कैमियो किया है सैफ अली खान ने। फिल्म का म्यूजिक दिया है ए आर रहमान ने। दोस्तों सबसे पहले तो आपको बता दूं कि फिल्म का रिव्यू कुछ भी हो, मैं फिल्म के बारे में कुछ भी कहूँ, लेकिन आप इस फिल्म को एक बार ज़रूर देखना। फिल्म को साढ़े सात बजे डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज कर दिया गया है, जिसे मैं अभी देखकर बस रिव्यू बनाने लग चुका हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें कि फिल्म की कहानी कैसी है, तो दोस्तों फिल्म की कहानी के बारे में ज़्यादा डिटेल तो आपको नहीं दूंगा, लेकिन यही कहूँगा कि फिल्म में आपको रोमांस अच्छा खासा देखने को मिलेगा। इसके अलावा फिल्म की सबसे प्लस पॉइंट है इस फिल्म के इमोशन। जी हाँ दोस्तों, फिल्म में कई जगह ऐसे इमोशनल सीन है जहाँ पे आप रोने लग जाओगे। इसके अलावा दोस्तों फिल्म में हल्की फुल्की कॉमेडी भी है जो कि बीच बीच में आती रहती है और आपके चेहरे पर एक मुस्कान बनी रहती है। वही दोस्तों फिल्म का जो म्यूज़िक है वो भी काफ़ी कमाल का है। फिल्म के जितने भी गाने फिल्म में दिखाए गए हैं वो सब के सब बेस्ट गाने हैं। और गानों की सबसे अच्छी बात दोस्तों ये है कि फिल्म के गाने बिल्कुल सिचुएशन के हिसाब से आते हैं। फिल्म देखते वक्त आपको बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा कि यार इस समय तो गाने की ज़रूरत ही नहीं थी और गाना डाल दिया, मतलब कि गाने बिल्कुल सही तरीके से फिल्म में फिल्माए गए हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें फिल्म के स्टार कास्ट के परफॉर्मेंस के बारे में, तो दोस्तों फिल्म में सुशांत सिंह राजपूत का काम काफ़ी शानदार है। फिल्म में सुशांत सिंह राजपूत की एक्टिंग इतनी लाजवाब है कि जब जब वो कॉमेडी सीन करते हैं तो हम ये सब भूल जाते हैं कि सुशांत सिंह राजपूत को हम आखिरी बार देख रहे हैं और सुशांत सिंह राजपूत के डायलॉग और उनकी कॉमेडी पर हम खूब हंसते हैं। लेकिन वही अगर सुशांत सिंह राजपूत इमोशनल सीन करते हैं तो हम भी रोने लग जाते हैं, यही सोचते हैं कि यार ये बंदा कितने अच्छी एक्टिंग करता था, लेकिन आज के बाद हम इसकी फिल्म नहीं देख पाएंगे। तो दोस्तों ओवरऑल सुशांत सिंह राजपूत का काम फिल्म में एक नंबर है। वही दोस्तों बात करें इस फिल्म की एक्ट्रेस यानी संजना संघी के बारे में, तो दोस्तों संजना संघी की ये पहली फिल्म है, लेकिन फिर भी उसने फिल्म में काफ़ी अच्छा काम किया है और सुशांत सिंह राजपूत के साथ में संजना संघी की जोड़ी भी काफ़ी बढ़िया देखने में लग रही है। इसके अलावा दोस्तों फिल्म में सैफ अली खान भी है, लेकिन सैफ अली खान का काम फिल्म में काफ़ी कम है, यानी कि दोस्तों सैफ अली खान फिल्म में हमें काफ़ी कम देखने को मिलते हैं, लेकिन फिर भी सैफ अली खान का काम भी काफ़ी बढ़िया है। दोस्तों ओवरऑल अगर कहूँ तो फिल्म एकदम परफेक्ट एंटरटेनिंग फिल्म है, जो फिल्म आपको हंसाएगी भी, रुलाएगी भी और पूरी तरह से एंटरटेन करेगी। तो दोस्तों मैं इस फिल्म को दूंगा पाँच में से पाँच स्टार, क्योंकि इस फिल्म की मैं बिल्कुल बुराई नहीं करना चाहूँगा। हालांकि दोस्तों ऐसा नहीं है कि फिल्म सुशांत सिंह राजपूत की है और सुशांत सिंह राजपूत की ये आखिरी फिल्म है, इसलिए फिल्म की मैं तारीफ कर रहा हूँ। फिल्म वाकई में काफ़ी शानदार है, जिस फिल्म को देखकर आप यही कहोगे कि भैया पैसा वसूल हो गया। तो आप इस फिल्म को ज़रूर देखें। फिल्म डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर रिलीज हो चुकी है। तो दोस्तों आपसे एक और रिक्वेस्ट कर दूं कि इस फिल्म को सिर्फ और सिर्फ डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर ही देखें, इस फिल्म को कहीं से भी डाउनलोड करके ना देखें, क्योंकि दोस्तों अगर आप इस फिल्म को और कहीं से डाउनलोड करके देखते हो तो फिल्म के जो व्यूज़ है वो कम रहेंगे। लेकिन हमें तो यहाँ पे फिल्म के जो व्यूज़ है उसका नया रिकॉर्ड सेट करवाना है। इस फिल्म को सिर्फ डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर देखकर इस फिल्म को वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा बार ऑनलाइन देखे जाने वाली फिल्म बनाना है। तो दोस्तों फिल्म को आप दो बार देखें, चार बार देखें, पाँच बार देखें, आपको जितना समय मिला उतने बार इस फिल्म को ज़रूर देखें। और अगर आपने ये फिल्म देख ली है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपके अपने इस चैनल AKB Media को सब्सक्राइब करना ना भूलें।